मूवी की शुरुआत में हम एक छोटे बच्चे फ्लिन को देखते हैं, जो कि अपने बड़ी सी टीवी पर गेम खेल रहा था। हम देख पाते हैं कि उसके माता पिता उसकी छोटी बहन सोफी के साथ बाहर जा रहे हैं, उसे उसकी बड़ी बहन एना के साथ छोड़कर। बाहर जाते हुए फ्लिन के पेरेंट्स घर को स्मार्ट लॉक से लॉक कर देते हैं। उनके बाहर जाते ही हम किसी एंटिटी को घर के बाहर देखते हैं। तभी अचानक से घर की लाइट चली जाती है और सारे लॉक्स भी अपने आप अनलॉक हो जाते हैं। फ्लिन घबराते हुए बाहर के गेट्स को बंद करके ऊपर अपनी बहन के कमरे की ओर बढ़ता है, क्योंकि उसकी बहन के कमरे से अजीब सी आवाजें आ रही थी। अचानक से गेट खोलकर उसकी बहन उसके सामने आ जाती है। फ्लिन बहुत कंफ्यूज होने के साथ डरा हुआ था, क्योंकि एना के नाक से खून आ रहा था और मानो वो किसी चीज से बहुत ज्यादा डरी हुई थी। एना हाथ में चाकू लिए फ्लिन का मुंह खुलवाकर उसके मुंह के अंदर कुछ ढूंढती है, पर एना को अंदर कुछ नहीं मिलता। तो वो फ्लिन को कार में ले उस घर से निकलती है। बाहर जाते टाइम फ्लिन को घर में किसी के होने का एहसास होता है। अब दोनों भाई बहन कार में बैठकर वहाँ से निकलते हैं, पर एना को अभी भी लग रहा था कि वो क्रिएचर उनके पीछे है। उनकी कार एक डैम पर खराब हो जाती है और एना अपने भाई फ्लिन को ले डैम के रेलिंग के उस पार आती है और अपने साथ फ्लिन को नीचे कूदने को बोलती है, पर फ्लिन एना को लात मारकर अपनी जान बचा लेता है। पुलिस और एम्बुलेंस आने के थोड़ी देर बाद फ्लिन के पेरेंट्स भी आते हैं, जो कि फ्लिन जितना ही शॉक्ड थे। पुलिस वालों को एना की बॉडी मिलती है और फ्लिन एना की व्हाइट आंखें देखकर जोर से चिल्लाता है। और अब सीन शिफ्ट होकर हमें दस साल आगे दिखाया जाता है, जहां फ्लिन बड़ा तो हो गया है, पर वो इंसिडेंट आज भी उसे हॉन्ट करता है, जिसके लिए वो थेरेपी के साथ कुछ दवाइयाँ भी ले रहा है। हम वहाँ उसकी बहन सोफी को भी देख पाते हैं, वो भी रेगुलर चेकअप के लिए डॉक्टर के पास आई है। हम समझ पाते हैं कि इनके पेरेंट्स इनकी हेल्थ और फिटनेस को लेकर बहुत ज्यादा सीरियस रहते हैं। आगे हम फ्लिन और सोफी के कॉलेज में हम सोफी के बॉयफ्रेंड रेमंड से मिलते हैं और यहाँ पे हमें पता चलता है कि फ्लिन अपनी एक क्लासमेट समीरा को पसंद करता है और फ्लिन की बेस्ट फ्रेंड लीना उसे समीरा से डेट पर जाने को पूछने को बोलती है। अब अगर बात करें लीना की तो वो एक लेस्बियन है और फ्लिन की इकलौती बेस्ट फ्रेंड है। और क्लास में जब उनकी टीचर उन्हें एक फंगस के बारे में पढ़ा रही थी, तब लीना फ्लिन के फोन से समीरा को एक पार्टी में इनवाइट करती है, जिसे कॉलेज के बुली लड़के लिएंडर ने दी थी। रात में पार्टी के दौरान फ्लिन को एक ड्रिंक पीने के बाद सारे लोग खून से लथपथ दिखते हैं और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। अगली सुबह फ्लिन के पेरेंट्स उसे अपनी हेल्थ पर ध्यान देने को बोलते हैं, पर हम समझ पा रहे थे कि बचपन के उस इंसिडेंट की वजह से फ्लिन को काल्पनिक चीजें दिखती हैं जो कि रियलिटी में होती भी नहीं है। अब वहाँ से फ्लिन अपने ग्रैंडफादर से हॉस्पिटल में मिलने जाता है, जहाँ उसके ग्रैंडफादर का कुछ दिनों में ऑपरेशन होने वाला था। हॉस्पिटल में हम दोनों के बीच एक अच्छी बॉन्डिंग को देखते हैं और हॉस्पिटल से घर आते टाइम फ्लिन को हॉस्पिटल भी अजीब सी डरावनी सी आवाजें आती हैं। अब रात में जब फ्लिन की आंख खुलती है तो वो अपने पेरेंट्स और सोफी के साथ एक बूढ़ी औरत को व्हील चेयर पर देखता है। फ्लिन नोटिस कर लेता है कि सोफी अपने होश में नहीं है। तभी वो बूढ़ी औरत अपने कपड़े उतार सोफी की बॉडी को देखने लगती है, मानो उस बूढ़ी औरत को सोफी की बॉडी मिलने वाली हो। ये सब देखते हुए फ्लिन गार्डन में आ गया था। तभी उस पर कोई क्रिएचर हमला करके उसे बेहोश कर देता है। होश में आने पर फ्लिन के पेरेंट्स उसे बताते हैं कि वो उन्हें छत पर बेहोश मिला था और फ्लिन को भी लगता है कि जो सब उसने देखा वो सब उसकी कल्पना थी।
अगले रोज कॉलेज में फिन अपनी दोस्त लेना के साथ सोफी और रेमिन के बीच के झगड़े को नोटिस करते हैं, जिसमें सोफी रेमिन से ब्रेकअप कर रही थी। अब एक्सरसाइज करते टाइम सोफी की नाक से खून निकलता है और वो बेहोश होकर नीचे गिर जाती है। घर आने पर सोफी ठीक हो जाती है और उससे मिलने रेमिन आता है, पर सोफी रेमिन से नहीं मिलना चाहती थी। यही बात जब फ्लिन रेमिन को बताकर घर के अंदर आता है तो वो देखता है कि सोफी ग्लास को बिना छुए अपने हाथ में ले लेती है और ये सब फ्लिन को उसके दिमाग का भ्रम लगता है। पर फ्लिन इतना समझ पा रहा था कि सोफी भी 18 साल की होने वाली है और उसकी भी हालत एना जैसी ना हो। इस बात से वो सोफी के लिए कुछ ज्यादा ही प्रोटेक्टिव हो जाता है। उसी रात फ्लिन को रेमिन का मैसेज आता है, जिसमें रेमिन ने फ्लिन को एक गैस स्टेशन पर बुलाया था क्योंकि वो फ्लिन को कुछ इम्पोर्टेंट बताना चाहता था। अब रेमिन को गैस स्टेशन में फ्लिन का वेट करते हुए देख पाते हैं। एक बूढ़ी लेडी जब स्टोर से निकलकर बाहर जाती है तो उसकी आवाज सुनकर रेमिन भी जाता है। रेमिन को वो बूढ़ी औरत जमीन पर गिरी हुई मिलती है और जब रेमिन उसके पास जाता है तो वो बूढ़ी औरत अचानक से उठकर रेमिन को सुपर नेचुरल तरीके से उसे मार देती है। अब जब फ्लिन वहाँ पहुँचता है तो उसे रेमिन की बॉडी एक कार के ऊपर मिलती है। तभी वहाँ अचानक से उसके सामने वही डेमन लाइक एंटिटी आ जाती है, जिसे देख फिन वहाँ से भागता है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर पुलिस आती है और उनका कहना था कि रेमिन ने सुसाइड की है। फ्लिन ऑफिसर को ज्यादा फोर्स करता है कि ये मर्डर है, तो वो सब उल्टा उसी पर शक करने लगते हैं क्योंकि स्टोर में बस रेमिन और बूढ़ी औरत के अलावा वहाँ पर कौन था। बूढ़ी औरत तो रेमिन को मार नहीं सकती थी, इसलिए शक की सुई फ्लिन पर आ जाती है। पर फ्लिन के फादर उसे वहाँ से ले जाते हैं क्योंकि शेरिफ उनका अच्छा दोस्त था। तो मैं आपको बता दूं कि यह शेरिफ कॉलेज की बुली उस लड़के का फादर है। घर आने पर फ्लिन को अपनी दवा में कुछ दिखता है, जिसे लेकर वो नेक्स्ट डे अपनी दोस्त लेना के साथ बायो टीचर के पास जाता है। टीचर उन्हें बताती है कि ये एक ऐसा फंगस है जो कि डेड बॉडी पर ग्रो करता है और ये पुराने जमाने में पाया जाता था जब लाशों को सही तरीके से दफनाया नहीं जाता था। उनकी टीचर उन दोनों को एलिस्का के पास जाने को बोलती है क्योंकि एलिस्का के पास इस फंगस के बारे में ज्यादा नॉलेज थी। कैंपस में लेना उस फंगस को गूगल करती है तो उन्हें पता चलता है कि इस फंगस का इस्तेमाल विचेस करती थी, जिससे लोगों को अजीब अजीब सी चीजें दिखने लगती हैं। वहीं फिन की मुलाकात समीरा से होती है जो उसे रात में अपने घर बायोलॉजी पढ़ने को बुलाती है। अब फिन और लेना एलिस्का से मिलने आते हैं। जब एलिस्का उस फंगस को देखती है तो वो डर जाती है। वो फ्लिन से पूछने लगती है कि इस दवा को किसने किसने लिया है, तो फ्लिन उन्हें बताता है कि वो और उसकी बहन दोनों ये दवा लेते हैं। एलिस्का फ्लिन को कुछ देर अपनी आंखों में देखने को बोलती है और फ्लिन के ऐसा करते ही फ्लिन के मुंह में से वो फंगस बाहर आ जाता है और एलिस्का इस फंगस के ओवरडोज से हुए सिम्टम्स के बारे में बताने लगती है कि इसे खाने से हेलुसिनेशन के साथ नाक से खून आने लगता है। तो वो सोफी के ऊपर एक्सोरिज्म करने को बोलती है, जिस पर फ्लिन भड़क जाता है और वो वहाँ से अपने ग्रैंडफादर से मिलने जाता है। हॉस्पिटल में हम उनके बीच की बातों से जान पाते हैं कि फिन के ग्रैंडफादर अपनी जवानी में प्रीस्ट हुआ करते थे, जो कि झाड़ फूक करने के लिए मशहूर थे, और वो फ्लिन को बताते हैं कि उन्हें भी एक बार डीमन से सामना करना पड़ा था जो कि एक छोटे बच्चे में था। उनके हिसाब से डीमन होते हैं, पर आज के डॉक्टर्स इन चीज को मेंटल इलनेस बताते हैं। अब फ्लिन के ग्रैंडफादर को डॉक्टर्स ऑपरेशन चैम्बर में ले जाते हैं और फ्लिन गेट पर खड़ा होकर अंदर ऑपरेशन होते हुए देखने लगता है। तभी उसे वही क्रिएचर अपने ग्रैंडफादर के अंदर से निकलते हुए दिखता है और फ्लिन पैनिक करके गेट का शीशा तोड़ देता है। तभी वहाँ एक नर्स आ जाती है और फिन को रियलाइज होता है कि ये सब उसका सिर्फ एक भ्रम था। थोड़ी देर में डॉक्टर उसे बताते हैं कि ऑपरेशन सक्सेसफुल हुआ। तो फ्लिन एलिस्का को कॉल करके उन्हें अपने घर बुलाता है। अब जब फ्लिन घर पे आता है तो वहाँ पहले से समीरा मौजूद थी जो कि उसके साथ बायोलॉजी पढ़ने आई थी। फ्लिन के पेरेंट्स किसी काम से बाहर जा रहे थे और उनके जाते ही लीना भी घर में आ जाती है। थोड़ी देर बाद एलिस्का अपने बेटे ज्यूरी के साथ उनके घर आती है और सबसे पहले वो सोफी के कमरे में जाती है जहाँ सोफी सोई थी। एलिस्का उसके तकिए के नीचे कोई चीज रखती है जिससे सोफी ठीक हो जाएगी। वापस नीचे आने के बाद वो सब एक दूसरे का हाथ पकड़कर एक्सोरिज्म शुरू करते हैं और उनकी बात उस डीमन से भी होती है जो कि उन्हें जान से मारने की धमकी दे रहा था। अब एलिस्का उस डीमन को यहाँ से जाने को बोलती है, पर वो डीमन उसी पर हमला कर देता है। ज्यादा कुछ हो उससे पहले फ्लिन के पेरेंट्स वहाँ आ जाते हैं और घर में एक्सोरिज्म की चीजें देख उन सब पर गुस्सा करने लगते हैं। एलिस्का जाने से पहले फ्लिन को वार्न करती है कि एक्सोरिज्म पूरा नहीं हुआ। इतना सब देखने के बाद फ्लिन भी अपने दोस्तों के साथ घर से चला जाता है क्योंकि उसके पेरेंट्स को उन पर विश्वास नहीं था। रात में वो डीमन वापस इन तीनों पर हमला करता है, पर वो सही सलामत बच जाते हैं। सुबह वो एलिस्का से मिलने जाता है तो उन्हें पता चलता है कि एलिस्का ने ये शहर छोड़ दिया है। उधर सोफी की तबीयत और खराब हो गई थी और इधर इन तीनों के पास घर जाने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं था। तो फ्लिन अपनी मॉम को कॉल करके कल रात के लिए माफी मांगता है और हम उसकी मॉम के कंधे पर अजीब सा निशान देखते हैं। स्कूल के टॉयलेट में फ्लिन लिएंडर को उसके जैसे ही वॉमिट करते हुए देखता है और जब वो बाहर आता है तो वो लिएंडर को कॉलेज के छत पर चढ़ा हुआ देखता है जो कि अपने मुंह में से कुछ निकालने की कोशिश कर रहा था और वो वहाँ से नीचे कूद जाता है। फ्लिन और उसके दोस्त लिएंडर को एम्बुलेंस में हॉस्पिटल ले जाते हैं और एम्बुलेंस में डॉक्टर लिएंडर के मुंह में से एक इंसेक्ट निकालते हैं जिसे देख सब शॉक्ड थे। लीना फ्लिन को बताती है कि लिएंडर भी वही दवा खा रहा था जो कि फ्लिन और उसकी बहन खाते हैं। हॉस्पिटल पहुंचने के बाद लीना और फ्लिन को लिएंडर के बैग में से एक फाइल मिलती है जिससे उन्हें पता चलता है कि वो सब लोग अडॉप्टेड हैं। यहाँ तक कि फ्लिन की बहन एना भी अडॉप्टेड थी। उनकी सोसाइटी के सभी बच्चे अडॉप्टेड हैं। लीना को इंटरनेट से पता चलता है कि ये दवा आज मार्केट में लॉन्च होने वाली है, तो वो उस दवा के साथ कंपनी में आ जाती है, जहां लीना ये देख के शॉक्ड होती है कि इस कंपनी के सीईओ फ्लिन के डैड हैं। कंपनी के बेसमेंट में लीना को एक लैब में से बहुत सारी डेड बॉडी मिलती है जिसमें एलिस्का की भी डेड बॉडी थी और यहीं से कंपनी वाली फंगस मैन्युफैक्चर कर रहे थे। ये सब देख कर लीना बाहर अपनी कार में आती है तो उसे वही बूढ़ी औरत मिलती है जिसने रेमन को मारा था। इधर हॉस्पिटल में लिएंडर के डैड से फ्लिन और समीरा को पता चलता है कि लिएंडर अब नहीं रहा और जब लिएंडर के डैड उनके पास अडॉप्शन वाली फाइल देखते हैं तो उन्हें बताने लगते हैं कि सिर्फ वही लोग अडॉप्टेड नहीं हैं, फ्लिन के फादर भी अडॉप्टेड हैं। मतलब फ्लिन के ग्रैंडफादर ने उसकी फादर को भी अडॉप्ट किया था। जब उनकी अजीब बातें सुनने के बाद दोनों वहां से जाने लगते हैं तभी फ्लिन को पता चलता है कि उसके ग्रैंडफादर अब नहीं रहे। फिर उन्हें देखने जाता है जहां एक डॉक्टर आकर फ्लिन को इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर देता है। अब जब फ्लिन को होश आता है तो वो खुद को अपने कमरे में चेयर पर बंधा हुआ पाता है। उसके बगल में समीरा भी बंधी हुई थी। तभी वहाँ उनकी फैमिली डॉक्टर आकर फ्लिन को एक खुफिया चैम्बर में ले जाती है। अंदर जाते हुए फ्लिन दीवार पर डीमंस की तस्वीरें देखता है तो डॉक्टर उसे बताती हैं कि वो सब फॉलन एंजल हैं और आम तौर पर लोग उन्हें डीमंस बुलाते हैं। आगे डॉक्टर फ्लिन को एक रिचुअल जैसी जगह पर लाती है जहां फ्लिन के पेरेंट्स सोफी डॉक्टर के साथ कुछ और लोग थे। फ्लिन के पिता उसे बताते हैं कि वो दवा फ्लिन को इसलिए दे रहे थे क्योंकि वो दवा लेने से डीमन बड़ी आसानी से उसके शरीर में चला जाएगा। हम यहाँ देख सकते हैं कि फ्लिन के ग्रैंडफादर भी वहीं थे जो कि अब जिंदा हो चुके थे। फ्लिन को भी समझने में देर नहीं लगती है कि उसके ग्रैंडफादर भी एक डीमन है और उस डीमन को अब एक नया शरीर चाहिए जो कि उसका होगा। वेल तो अब सब रिचुअल स्टार्ट करके कुछ चैंटिंग करते हैं और फ्लिन के ग्रैंडफादर के अंदर का डीमन उनमें से निकलकर फ्लिन में आने लगता है। तभी वहाँ भागते हुए लीना आती है और उन सभी के ऊपर पेट्रोल डालकर सबको जला देती है। अब वो सब रिचुअल ट्रांशन में थे तो उन्हें कुछ भी पता नहीं चलता। ग्रैंडफादर को भी लीना मारकर बेहोश कर देती है और फ्लिन के साथ वहाँ से निकल जाती है। बाहर आकर फ्लिन अपने मुंह से इंसेक्ट निकलने के बाद वो पूरे घर को ही ब्लास्ट कर देते हैं। फिर दोनों समीरा के साथ कार लेकर वहाँ से निकलते हैं। उससे पहले उनके सामने सोफी आकर फ्लिन के साथ इमोशनल बातें करके उसे रोकने की कोशिश करती है, पर वो सब सोफी के ऊपर गाड़ी चढ़ाकर वहाँ से निकल कर डैम के पास आते हैं जहाँ वो डीमन वापस उनकी कार में आ जाता है और उनकी कार का हैंडल ब्लॉक कर देता है, जिससे कार रेलिंग के किनारे लटक जाती है और तीनों के कार से निकलते ही वो कार नीचे डैम में गिर जाती है। अब तीनों सामने उस दवा का एक बहुत बड़ा सा बैनर देखते हैं जो कि कल से मार्केट में खुलेआम बिकेगी। मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि समीरा की आंखें भी व्हाइट हो गई हैं, मतलब अब उसके अंदर भी एक डीमन है और वो हमारी तरफ देखकर मुस्कुरा रही होती है। अब इनके साथ आगे क्या होगा ये तो इस मूवी के अगले पार्ट में ही देखने को मिलेगा जो कि अभी तक रिलीज नहीं हुई है। सो गाइस, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और comment करना मत भूलिएगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and tata bye bye.